नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसर्न भी है ये हमारे देश के लिए, साथ ही साथ हमारी व्यवस्था के लिए भी। आप देखोगे 48 घंटे में तीन बार जम्मू कश्मीर पर अटैक हो चुके हैं। बस पर अटैक हुए जिसमें 11 लोगों की जान चली गई, उसमें से आपका एक दो साल का बच्चा भी था। एक पति पत्नी साथ में आए हुए थे जिनके घर पर तीन बच्चे थे, वो पति पत्नी उनकी भी मृत्यु हो गई, वो तीनों बच्चे अनाथ हो गए। लेकिन इसके बाद क्या कहा जाता है, क्या चीजें निकल करके आती हैं कि जब भी आप देखोगे, वैसे तो ये नया नहीं है कि जम्मू कश्मीर में इस तरीके से हमले हो रहे हैं या फिर वो आए दिन आप देखोगे सेना पर हमला करते रहते हैं, सीआरपीएफ पर हमला करते रहते हैं, लेकिन अगर गलती से सीआरपीएफ की जो प्लास्टिक वाली गोली भी यदि उनको लग जाती है तो ह्यूमन राइट कमीशन वाले आकर के ये कहने लगते हैं कि भारत में कैसी व्यवस्था है, ये यहाँ पर लोगों की जानों की यहाँ पर कोई फिक्र नहीं है, ऐसे ही यहाँ पर गोलियां चला दी जाती हैं। सेना को ना जाने कितनी बार बुरा भला कहा जाता है, कई बार तो व्यवस्था और प्रधानमंत्री तक भी बातें पहुंच जाती हैं। जब केरला स्टोरी आई तो आपने देखा होगा, कहा गया कि ये कितना बड़ा प्रोपेगेंडा था। मैं यहाँ किसी धर्म पर नहीं जा रही हूँ, मैं यहाँ किसी जाति पर नहीं जा रही हूँ, मैं यहाँ पर किसी पॉलिटिकल पार्टीज किसी पर भी नहीं जा रही हूँ, मैं यहाँ आप पर जा रही हूँ, आपकी मानसिकता की बात कर रही हूँ कि जब देखिए इस प्रकार की घटनाएं होती हैं, कोई भी प्रॉब्लम यदि क्रिएट होती है तो हम हर बार अगर वहाँ सौ, दो हजार, पाँच सौ, हजार किलोमीटर दूर अगर कुछ हुआ है तो इंडिया में उस बात की चर्चा की जाएगी, लेकिन वही इंडियंस जब इंडिया में कुछ होता है तो उन बातों की चर्चा नहीं करते हैं। वही सेलिब्रिटी अपनी पोस्ट पर इस तरीके से आक्रोश नहीं दिखाते हैं। वही यदि आप कह लो कि जब दो साल का बच्चा मारा जा रहा है तो ह्यूमन राइट कमीशन कहाँ पर है, तो उस पर मुद्दा नहीं उठाया जाएगा। वही यदि सेना की गोली से जो पत्थरबाज हैं कश्मीर में, जो पत्थर फेंक रहे हैं, जो सेना पर हमला कर रहे हैं, यदि उन पर गोली चल जाती है तो ह्यूमन राइट कमीशन, सेना, प्रोपेगेंडा पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में फैलाया जाता है। और यदि मैं बात करूं मुस्लिम्स की सेफ्टी की, तो आप सभी को पता है भारत में जितने ज्यादा मुस्लिम सेफ हैं शायद किसी दूसरी कंट्री में सेफ नहीं होंगे। कब होता है ये? जब प्रधानमंत्री जिस दिन शपथ लेने वाले हैं उसके एक घंटे पहले हमें देखने को मिलता है कि ये हमला हो गया, उसके बाद कंटिन्यू हमले होते चले जा रहे हैं। क्या कारण है इसके पीछे का, क्यों ऐसे हमले हो रहे हैं, क्या हम इन्हें बस बर्दाश्त करने के लिए हैं? चलिए तो इसी पर हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और sanskriti ias के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। सबसे पहले तो हम लोकेशंस देखेंगे और देखेंगे क्यों ये हिंसा बढ़ती जा रही है। कारण क्या था प्रधानमंत्री मोदी जी, कारण ऐसे नहीं थे कि उन्होंने शपथ ली प्रधानमंत्री बने या इस तरीके से, कारण यहाँ पर था आपका धारा तीन सौ सत्तर हटाया गया था प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। उसी के पश्चात यहाँ पर एक गुट निकल करके आता है जो कि इस धारा का विरोध कर रहा था। ये गुट फिर बड़े-बड़े आतंकी ऑर्गेनाइजेशन से मिलता है और जाकर के ये जो हमला अभी जब मोदी 3.0 आया, तीसरी बार उन्होंने शपथ ली तो उनके शपथ के एक घंटे पहले हमला किया गया। ये हमलावर क्या बताना चाहते हैं, आप कैसे हैं, किस तरीके की लड़ाइयां आप लड़ना चाह रहे हैं कि देखिए टारगेट भी उन्होंने किसको किया, जम्मू कश्मीर का कोई भी मुस्लिम उस बस में सवार नहीं होगा, जम्मू कश्मीर की जो लोकल बस थी उसको भी उन्होंने टारगेट नहीं किया, उन्होंने स्पेशली टारगेट उस बस को किया जो किसी अदर स्टेट से आ रही थी, हिंदू उसमें सारे मौजूद थे, वो किसी तीर्थ स्थल पर जा रहे थे। अगेन मैं कह रही हूँ, यहाँ पर मैं किसी धर्म और जाति की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन जो एक आप देख रहे हो कि एक सेक्टर है जो पूरा एक तरीके से जिसने ये सोच रखा है कि हम क्या चाहते हैं, आज़ादी चाहते हैं, हम अपने धर्म के लिए कर रहे हैं। ये कौन से आपके कुरान में लिखा गया है कि आपको जो निहत्थे लोग हैं, जो बेकसूर लोग हैं, उनको मारना सही है अपने धर्म के लिए? किसने कहा है ये? किसी भी शायद सेक्टर में नहीं लिखा होगा। यदि मैं आपकी हिस्ट्री की बात करूं जा करके कि कैसे कैसे यहाँ पर हमले किए गए हैं, तो कुछ नया नहीं है। अगस्त 2000 में पहलगांव पर हमला किया गया था जहां पर 30 लोग मारे गए थे। 20 जुलाई 2001 को अगेन अमरनाथ यात्रा पर हमला होता है, 13 लोग मारे जाते हैं। 6 जुलाई 2002 को अगेन आप देखोगे अमरनाथ यात्रा पर हमला होता है, 9 लोगों की जान चली जाती है। रिपीट हमला 2017 में होता है, 8 लोग मर जाते हैं। ये आतंकी हमले थे जो कंटिन्यू सीरीज मैंने आपको गिनाई है कि इस इस तरह से इतिहास में आप देखोगे कि हमले होते आ रहे हैं। इसके पश्चात आज भी जम्मू कश्मीर में टारगेट किलिंग होती है और इस टारगेट पर कौन होते हैं? दो लोग होते हैं सिर्फ, एक तो कश्मीरी पंडित और दूसरे आपके होते हैं सिख। सिख उनको भी मारा जा रहा है वहां पर, ठीक है। लेकिन हम क्या कह रहे हैं कि नहीं नहीं नहीं, हमारा क्या है कि हमें उन चीजों को देखना है जो 10,000 किलोमीटर दूर है, लेकिन हमारे यहाँ पर जो प्रॉब्लम्स है उनको हमें नहीं देखना है। अगेन यहाँ पर कैबिनेट बनाई गई मोदी की, जिसमें बात किया गया कि इसमें एक भी मुस्लिम मौजूद नहीं था क्योंकि हम उन्हें पसंद नहीं करते हैं। ऐसी कोई बात ही नहीं थी कि उनको पसंद नहीं किया जाता, इसलिए कैबिनेट में उनको रखा नहीं गया। आप देखोगे कि जब आपका हज के कोटे की बात आती है, हज के कोटा आपका 8% बढ़ाया गया, किसके द्वारा बढ़ाया गया? यहाँ पर मोदी जी थे जिन्होंने आपके लिए बातें करी और 8% कोटा बढ़वा दिया। अगेन मैं मिनिस्टर पर नहीं जाऊंगी, रीजन मैं आपको एक चीजें बताना चाहती हूँ, समराइज करवाना चाहती हूँ कि आपके माइंड में कैसी चीजें चल रही हैं। देखिए उनकी नीतियां, उनकी पॉलिसीज अलग है, लेकिन कार्य आप हर एक वर्ग के लिए किया जा रहा है, माइनॉरिटीज के लिए किया जा रहा है, ऐसे किसी को टारगेट नहीं किया जा रहा है। देखिए राजनीति में क्या होता है, हिंदू मुस्लिम कर लो और अपनी पार्टी को जिता दो, और फिर प्रॉब्लम किसकी होती है, जिसमें अगल बगल हम रह रहे हैं, हम आपस में ही लड़ रहे हैं, जबकि हमें एक ही जगह पर रहना है, एक ही प्लेसेस पे हमें वर्क करने हैं। तो इस तरीके से जब हम चीजों को देखेंगे, समझेंगे, तब हमें पता चलेगा कि हमारी जो डाइवर्सिटी है वो बहुत अच्छी है और हम बहुत प्यार से रह सकते हैं। कारण क्या हो जाता है पीछे कि जब भी हम एक पॉलिटिकल पॉइंट पर आते हैं तो बहुत ज्यादा अपनी भावनाओं में बहने लगते हैं, बहुत ज्यादा प्रोवोक हो जाते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमें दिखाई देने लगती हैं। चलिए, तो ये तो रही ये सारे क्षेत्र। अब देख लेते हैं कहाँ कहाँ पर हमला किया गया। आप देखोगे कि 10 जून को रियासी में जो श्रद्धालु जा रहे थे उनकी बस पर हमला होता है, 11 लोग मर जाते हैं, फायरिंग की जाती है चरमपंथियों द्वारा। रियासी का हमला वर्ष 2022 के बाद जम्मू कश्मीर के श्रद्धालुओं पर दूसरा हमला हुआ। इससे पहले 2022 में भी श्रद्धालुओं पर हमला किया गया था। रियासी के बाद जम्मू के कठुआ में हमला होता है और उसके बाद डोडा क्षेत्र में हो जाता है। बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो हमलावर थे वो घरों में जाकर के नॉक करके कह रहे पानी मांग रहे थे और पानी मांगते और उसके पश्चात वो वहां पर हमला कर दे रहे थे। सेना की जो बस थी उन पर हमला किया गया, बेस कैंप्स जो थे उन पर हमला किया गया। और आप किस प्रकार की आजादी की लड़ाई आप यहाँ लड़ रहे हैं, समझ ही नहीं आ रहा है। कितना आपको आजादी चाहिए ये भी नहीं। ये आपका कठुआ क्षेत्र यहाँ पर दिखाई होगा, ये आपका रियासी क्षेत्र। यही इन दो जगहों पर आप देखते हो कि हमला किया जाता है। आगे देख लेते हैं, ये रियासी क्षेत्र जिस तरीके से पूरा रूट बना हुआ है यहाँ पर आपको दिखाया गया है। आगे बात कर लेते हैं, ये वो बस है जो उस दिन खाई पर गिरी थी, वहां पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया, ग्यारह लोगों की मौत हो गई, कई लोग वहां पर घायल हो गए। ये जो हमले की जिम्मेदारी लेता है ये लेता है आपका टीआरएफ, द रेजिस्टेंस फ्रंट। ये रेजिस्टेंस फ्रंट कौन है? तो ये नया ग्रुप बना था जब आपकी धारा 370 जम्मू कश्मीर से हटाई गई थी, उसके पश्चात ये ग्रुप निकल करके आता है जैसे मैंने आपको बताया, और फिर वो बड़े-बड़े जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके साथ जाकर के मिल जाता है और उनके द्वारा ये जो हमला है ये करवाया गया। आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पर डोडा पर जो हमला होता है, डोडा पर हमला देखोगे आतंकी हमले के बाद तलाशी और घेराबंदी अभियान शुरू कर दिए गए थे यहाँ पर क्षेत्र में और लोगों को घेराबंदी करवा दी गई थी। इसके लिए एक नई एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है। अब जम्मू कश्मीर से तो जो भी लोग जम्मू कश्मीर से मुझे देख रहे हैं या फिर जो भी यहाँ आसपास या इन सारी चीज़ों को लेकर के कंसर्न है, ज़रूर मेरे को बताएं कि आपकी राय क्या है, इसको कैसे हम कम कर सकते हैं, कैसे हम पॉलिटिकली चीज़ों को निकल करके अपने तौर तरीके से इसको सोच सकते हैं। हर चीज़ हमें पॉलिटिकली नहीं सोचनी है, हमें कुछ ऐसे इंसानियत और मानवता के नाते भी अपनी चीजों को देखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं और आगे चीजें क्या थी कि जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में पुलिस और सुरक्षा बलों की एक संयुक्त चौकी पर आतंकवादियों द्वारा हमला किया जाता है। और यहाँ पर इस बार हमला किस पर होता है, जो चौकी होती है वहां पर हमला किया जाता है। तो आप सभी बताइएगा क्या चीजें हैं वहां पर, किस प्रकार का माहौल है, क्या प्रॉब्लम चल रही है। देखिए जम्मू कश्मीर के लोगों को आए दिन कहीं ना कहीं बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है। मैं ये नहीं कह रही कि जम्मू कश्मीर में रह रहा हर इंसान आतंकी है, बिल्कुल भी नहीं है। बहुत अच्छे लोग हैं जो वहां पर लोगों को सपोर्ट भी करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे गुट हैं जो वहां पर आतंकी जो आ, लोग रह रहे हैं या फिर संगठन रह रहे हैं उनका सपोर्ट करते हैं, उनके साथ मिलकर के जो सीआरपीएफ है उन पर पत्थरबाजी करते हैं। आपको एक चौंकाने वाली चीज मैं बता दूं, जो पत्थरबाज होते हैं वो महिलाओं और बच्चों को आगे रखते हैं ताकि वो जो पुलिस है सामने जो खड़ी हुई है, जो सीआरपीएफ खड़ी हुई है, वो हम लोगों को ना मारे। और जब उनमें से किसी एक बच्चे को गोली लग जाती है तो हम उसको इतना बड़ा प्रोपेगेंडा पूरे इंडिया में चलाते हैं, पूरे वर्ल्ड में चलाते हैं और पूरे वर्ल्ड में हम इंडियन आर्मी को ये बताते हैं कि ये कैसे लोग हैं, एक बच्चे को मार रहे हैं। उसके बाद हमारा ह्यूमन राइट कमीशन भी वहां पर आ जाता है। लेकिन जब इस तरह का हमला होता है तब ये सारे लोग कहां पर होते हैं, तब उनको क्यों नहीं कंसर्न होता है कि एक दो साल का बच्चा मर गया है।
आप देखिए, जब अटल बिहारी वाजपेयी हमारे प्राइम मिनिस्टर बनते हैं उस टाइम भी यहाँ पर ऑपरेशंस चलाए जा रहे थे, हमले इसी तरीके से जम्मू कश्मीर में हो रहे थे। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी जी एक बहुत ही अच्छा डिसीजन लेते हैं। उन्होंने बोला कि रमजान के महीने में कोई भी इस तरीके का टेरर ऑपरेशन नहीं चलाया जाएगा। जिसके पश्चात क्योंकि उन्होंने एक शांति की पहल करी थी, हमेशा भारत इन सब चीजों में शांति को लेकर के शांति पर विश्वास करता है, पहल करता है, चीजें आगे ड्राइवन करता है, लेकिन कहीं ना कहीं इसको भुगतान भारत को स्वयं ही करना पड़ता है। ठीक है, आज भी चाहे आप सर्च करके देख लीजिए अटल जी की वो जो पॉलिसी उन्होंने चलाई थी कि जब तक रमजान रहेगा तब तक कोई भी टेरर ऑपरेशन नहीं चलाया जाएगा, यानी कि किसी भी मुस्लिम को मारा नहीं जाएगा क्योंकि ये पाक महीना होता है। ठीक, फिर भी हम देखते हैं कि इस तरीके से हमें जो आ, वापस एक तरीके से उसका जो भुगताना है वो इस तरह से भुगतना पड़ता है। आगे बात करते हैं, जम्मू क्षेत्र में एक अलर्ट एडवाइजरी जारी कर दी गई है। ये एडवाइजरी जो भी लोग वहां हैं, वहां के हैं तो इसे जरूर समझें। एडवाइजरी में कहा गया है कि इसमें लोगों को संदिग्ध व्यक्तियों से सतर्क रहना है, जो भी वहां पर लोग रह रहे हैं। साथ ही साथ वस्तुओं की आवाजाही के बारे में सावधानी बरतनी है कि कौन सी वस्तु कहाँ आ रही है, जारी कौन क्या सामान ले रहा है, कोई अगर अलग चेहरा आपको दिखता है तो तुरंत वहां पर सीआरपीएफ इन सब के बारे में जानकारी दीजिए। यहाँ पर रियासी में जब हमला होता है तो दो स्केच यहाँ पर जारी किए गए हैं आतंकवादी के कि इस तरीके से आतंकवादी थे, जो भी ये स्केच देख रहा है या किसी को कहीं दिखे या मिले तो ऑफ कोर्स इनके ऊपर 20 लाख रुपए का इनाम रखा गया है सरकार के द्वारा कि उनको क्या है 20 लाख रुपए दिए जाएंगे जो भी इनका पता बताएगा। इसके साथ चार और आतंकी थे तो उनका भी इस तरह स्केच जारी हुआ है जिन्होंने डोडा पर हमला किया था। ठीक है, तो डोडा पर हमला करने वाले ये चार लोग थे और रियासी पर हमला करने वाला एक व्यक्ति यहाँ पर आपको शो किया गया है। जम्मू कश्मीर के पीन, जो पीर पंजाल है वहां पर हमले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। ये देखिए उरी स्ट्राइक आपने देखी थी, पूंछ, रजौरी, बरमूला, बुडगाम, यहाँ पर पुलवामा, इसके बाद आता है शोपियन, कोकेरनाग और रईसी। ये आपको जितने भी क्षेत्र दिख रहे हैं यहाँ पर आप देखोगे कि हमले हुए हैं, आए दिन कहीं ना कहीं आपको हमले देखने को मिलते हैं, टेरर अटैक्स यहाँ पर होते रहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। जम्मू क्षेत्र में पूंछ और रजौरी जिले पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला में पड़ते हैं। मई में पूंछ जिले के सुरनकोट में भारतीय वायुसेना के एक काफिले पर हमला किया गया था। 31 मई को पुंछ के मरहा बुफलियाज के रात को सर्च ऑपरेशन के दौरान सुरक्षा बलों और चरमपंथियों के बीच फायरिंग हुई थी। वहीं 20 अप्रैल 2023 की बात करें तो पांच जवानों की इसमें जान भी चली गई थी। साउथ एशियन टेररिज्म पोर्टल के मुताबिक जम्मू कश्मीर वर्ष 2022 के मुकाबले में वर्ष 2023 में सुरक्षा बलों पर ज्यादा नुकसान पहुंचाया है उन्होंने, जो भी टेररिस्ट संगठन से। वर्ष 2022 में कुल 30 जवान चरमपंथी हमलों और चरमपंथ विरोधी अभियानों के दौरान मारे गए हैं। टीआरएफ की बात कर ले कि क्या है ये टीआरएफ जिसने इन सारे जो हमले हुए हैं इनको कहा है कि जिम्मेदारी ली है कि ये हमारे द्वारा कराए गए हैं। तो धारा 370 हटने के बाद ये जो संगठन है ये अस्तित्व में आया था। बहुत सारे लोग इसमें ये भी कहेंगे कि 370 हटाई गई तो देखो इसका क्या रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है। उसमें भी कुछ ध्रुव राठी जैसे लोग वीडियो बना देंगे और उसके बाद आपको बताएंगे कि देखिए भारत में कैसे प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है। अरे भाई, इंडिया में आकर के आप बात करिए ना, आप वहाँ उतनी दूर जर्मनी में बैठ करके आपका कुछ लोगों ने नाम भी वैसे ही रख दिया। I know बहुत सारे लोग हैं जो मुझे कमेंट में शायद इसके लिए कुछ और भी ज़्यादा बोल सकते हैं क्योंकि वो ध्रुव राठी के फैंस भी होंगे। ध्रुव राठी अगर फैक्ट पे बात करें तो वो अच्छी बातें करते हैं, लेकिन जब आप एक पॉलिटिकल पार्टी को टारगेट करके बात करेंगे तो ऑफकोर्स आपका जो डेटा है वो कहीं ना कहीं आपको गलत होता हुआ जरूर दिखाई देगा। तो यहाँ पर किसी पर्सन की बात नहीं की जा रही है, बट एक प्रोपेगेंडा जो फैलाया जा रहा है भारत में उसकी बात की जा रही है, और इससे जो हमारी आम जनता है उस पर इफेक्ट पड़ता है। इससे हम एक स्टूडेंट क्यों कहते हैं कि जो बच्चा होता है वो मिट्टी के घड़े के समान होता है कि आप उसको किसी भी तरीके से ढाल सकते हो। तो यदि हम आज की जनरेशन को ये नहीं समझाएंगे कि क्या प्रॉब्लम चल रही है तो वो तो उसी अकॉर्डिंग जाएंगे ना कि हम एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ झुकेंगे, फिर हम एक संगठन जो है जम्मू कश्मीर में जैसे छोटे छोटे बच्चों को इसमें शामिल कर लिया जाता है बता करके कि हम आज़ाद नहीं है, हमारी आज़ादी इन लोगों ने छीन ली है और उनको अपने संगठन में ले लिया जाता है। तो इस तरीके से हमें बताना पड़ेगा, लोगों को समझाना पड़ेगा कि हम एक बहुत अच्छे देश में रह रहे हैं जहां पर चीज़ें जो प्रॉब्लम्स हैं, युवाओं की प्रॉब्लम्स हैं पेपर लीक होना, युवाओं की प्रॉब्लम्स हैं बेरोजगारी, युवाओं की प्रॉब्लम्स हैं कि उनको टाइम पर सही जो योजनाएं हैं वो नहीं लाई जा रही है, भर्तियां नहीं निकाल जा रही। आप इन मुद्दों पर बात करिए, आप गरीबी पर बात करिए, आप टेररिज्म पर बात करिए, ये हमारे भारत के बहुत बड़े मुद्दे हैं। लेकिन हम बात किस पर करने जाते हैं? हम बात कर लेते हैं मोदी को लेकर के कि मोदी इस देश की सबसे बड़ी समस्या है। आप खुद एक समस्या है भाई। आप जो पॉलिसीज आती है उनको अच्छे से ड्राइवन क्यों नहीं करते हो? मेरे पास इसका बहुत सीधा सिंपल सा एक एग्जाम्पल है जिसके थ्रू मैं आपको समझाऊंगी। यहाँ पर कोई पॉलिटिकल पार्टी किसी के लिए प्रॉब्लम नहीं होती है, ना मोदी जी प्रॉब्लम है, ना ही राहुल गांधी जी प्रॉब्लम है, ना ही आपके बैठे वो जेल के अंदर जो बैठे हुए हैं केजरीवाल जी वो प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम हम है क्योंकि हम ही चुनते हैं, हम ही चीज़ों को देखते हैं और हम ही उनको आगे ड्राइवन करते हैं। हमारा शासन है कहने को, लेकिन हम अपने माइंड का यूज़ नहीं करते हैं कई जगह पर। ठीक, तो चलिए आगे देख लेते हैं। इसके बाद साथ ये कई बड़े दूसरे आतंकी गुटों से मिलता है और भारत सरकार ने वर्ष 2023 में आतंकवादी संगठन इसको घोषित कर दिया था। किसको? टीआरएफ को। हमलों को अंजाम देने वाला टीआरएफ ऑफ शूट हिट स्क्वाड को फॉल्कन स्क्वाड के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, यहाँ देखिए जब हमला हुआ तो उसके पश्चात उन्होंने ये बोला कि भाई ये हमारे द्वारा कराया गया है। जैश का D shadow group Kashmir tigers, Jaish और लश्कर आतंकी संगठनों में अपने उपसमूह भी बना लिए हैं और कश्मीर टाइगर भी जैश ए मोहम्मद की ही एक शाखा है जो उनके द्वारा लाई गई है। और यहाँ पर ये देखो कश्मीर टाइगर्स के नाम से ये चीजें उन्होंने जारी करी थी, बताया था कि भाई हम क्या चाहते हैं, हमारे इरादे क्या हैं और किस तरीके से हम आगे निकल करके आएंगे। रही बात सरकार की पॉलिसी जिनकी मैं अभी बात करी थी, एक छोटे से एग्जाम्पल से मैं समझा सकती हूँ आपको। ये एक कुआं है, ठीक है, यहाँ पे भाई हिंदू भी है, यहाँ पे मुस्लिम है, यहाँ पे सिख है और यहाँ पर एक आपका क्रिश्चियन बैठा हुआ है, ईसाई है। अब मैं यहाँ पर एक धर्म की बात कर रही हूँ, इन चारों धर्मों के बीच में एक ऐसा स्थान है जो कॉमन है, पानी का एक जगह है। सिंपल से मान लीजिए कि एक कुआँ है और यहाँ से सबको पानी देने के लिए सरकार ने व्यवस्था करी है कि वहां पे पानी की व्यवस्था नहीं थी, यहाँ पर सारे जो धर्म जाति के लोग यहाँ पर रह रहे थे। अब मान लीजिए कि यदि इस कुएं पर सबका अधिकार बराबर है, क्योंकि सरकार योजना लेकर के आई है इसकी कि सब लोग इसी कुएं से पानी पिएंगे। अब यदि इसमें से हिंदू मुस्लिम से ये कह दे कि आप इस कुएं से पानी नहीं पियोगे, तो प्रॉब्लम यहाँ सरकार की है कि आपस की लड़ाई चल रही है। अभी यहाँ पर सिख कह दे कि भाई हमें खालिस्तान चाहिए, आप जो है इस कुएं पर नहीं आएंगे और लेकर के लड़ाई करने लगे, तो यहाँ पे सरकार की दिक्कत है कि हमारी आपस की दिक्कत है, हम लड़ाई कर रहे हैं। तो हमारी आपस की प्रॉब्लम्स होती हैं, चाहे वो जाति को लेकर के हो, चाहे वो धर्म को लेकर के हो, लेकिन उसका फायदा कौन उठाता है? जिनको उससे बहुत बड़े बड़े लाभ मिलने वाले होते हैं। लोग प्रोपेगेंडा फैलाते हैं, चीजें फैलाते हैं और क्या करते हैं, हमारे देश की शांति भंग करते हैं। यदि हमें अपने देश में शांति से रहना है तो अपनी चीजों को समझना है। अब इस कुएं का लाभ हर कोई उठा सकता है, लेकिन मेंटालिटी क्या है कि हमें नहीं उठाने देना है। और यही सेम चीज लागू हो जाती है हमारी कास्ट के लिए भी कि यहाँ पर ब्राह्मण है, यहाँ पर आप मान लीजिए कोई दलित व्यक्ति है, यहाँ पर मान लीजिए कोई वैश्य हो गया, यहाँ पर आप मान लीजिए या शूद्र हो गया, यहाँ पर मैं मान रही हूँ वैश्य हो गया। अब भाई ब्राह्मण यदि कह रहा है कि दलित इस कुएं से पानी नहीं पिएगा तो अछूत हो जाएगा, तो गलती किसकी है यहाँ पर? ब्राह्मण की गलती है ना। उस दलित के लिए तो सरकार ने व्यवस्था करी है। अब दलित कहने लगे कि दिक्कत सरकार की है, उसने मेरे लिए कुआं नहीं बनाया, तो प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम आपस में होती है। आपको अपना मेंटल लेवल बढ़ाना पड़ेगा, चीज़ों को समझना पड़ेगा। हर चीज़ के लिए हम सरकार को दोष नहीं दे सकते, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें, ये जो योजनाएं हैं जिनका लाभ नहीं उठा पा रहे हो आप, उसमें कहीं ना कहीं सरकार नहीं, जो आपके क्षेत्र में लोग हैं वही रोड़ा होते हैं। ठीक है, तो I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। आपको ये भी समझ में आएगा कि इस तरह से जो घटनाएं हो रही हैं देश में, जो आतंकी हमले हो रहे हैं, इसको कैसे टैकल किया जा सकता है, सरकार इसके लिए क्या-क्या कदम उठा सकती है। इसके बाद आप देखो, आप देखोगे कि यहाँ पर बयान भी आया था मोदी जी का कि इसको लेकर के मैं क्या करूंगा, एक्शंस भी लूंगा। आगे बात कर लेते हैं पीपल अगेंस्ट फैसिस्ट फोर्सेस के बारे में। तो इसकी स्थापना वर्ष 2019 में अनुच्छेद 370 के निरस्त होने के बाद हुई थी एक और, और यह लश्कर का ही एक संगठन है, क्योंकि 370 हटने से बहुत ज्यादा लोग वहां पर नाराज हुए थे, बहुत सारे आतंकी संगठन सामने निकल करके आए थे और इसके पश्चात ये हमले और भी ज्यादा तेजी से बढ़ चुके हैं। ठीक है, तो चलिए लास्ट में आप सभी के लिए क्वेश्चन है। I hope आपको मेरी बातें समझ में आई होंगी। आप में से कितने लोग सहमत हैं जरूर मुझे बताएं। यदि आप नहीं सहमत है तो आपका क्या मत है, जो मैंने गलत बोला है वो भी मुझे कमेंट में जरूर बताएं कि मैम आपकी ये बात गलत थी, मैं उसको जरूर सुधारने का प्रयास करूंगी। चलिए लास्ट में देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश से रियासी, कठुआ, डोडा का संबंध है। लद्दाख, जम्मू कश्मीर, दिल्ली या फिर राजस्थान। बहुत सीधा सीधा क्वेश्चन है, आंसर आप दे लोगे, लेकिन मुझे आपके व्यूज जानने हैं इस घटना पर कि आप क्या सोचते हो, क्योंकि आप देश के युवा हो, आप देश की युवा जनता हो जो आगे जाकर के कहीं ना कहीं किसी ना किसी आप अच्छे जगह पर होगे, कहीं ना कहीं आपका इन्वॉल्वमेंट होगा, तो तब आप जब डिसीजन लो तो वो आपके आगे के लिए कितना बेनिफिशियल हो सकता है, आप अपना मेंटल सेट कैसे रखते हो, ठीक है। तो ज़रूर मुझे बताना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।